नमस्कार बागवान भाइयों, जो आज के जो मेरा टॉपिक रहेगा वो समर प्रूनिंग के ऊपर रहेगा कि समर प्रूनिंग करने का सबसे बेस्ट टाइम कौन सा है। तो आप देख सकते हो हमारे जितने भी ऑर्चर्ड है और जितने भी हमारे पास प्लांट है तो जो हमने सिक्स टू सेवन ईयर से जो हम प्रूनिंग कर रहे हैं तो उसमें हमारी यही कोशिश रहती है कि मेन ब्रांच के पास ही बीमा रेडी किया जाए और सनलाइट का पूरा ध्यान रखा जाए। तो जो हम सिक्स सेवन ईयर से जो प्रैक्टिस कर रहे थे तो उसका ही आज ये परिणाम है कि हमारे पास लगभग eighty to ninety percent fruit में सनलाइट पहुँचती है। तो क्योंकि मेन जो रोल है फ्रूट क्वालिटी के लिए वो सनलाइट का ही है कि आपका सनलाइट हर फ्रूट तक पहुंचनी चाहिए। और उसके साथ ही हम आज आजकल फ्रूट थिनिंग कर रहे हैं और उसके साथ जो हल्की फुल्की कहीं हमें लगता है कि रिंग कट करना है, समर प्रूनिंग करनी है, तो हम बिल्कुल ना के बराबर ही समर प्रूनिंग कर रहे हैं। ये सोचिए लगभग दो चार परसेंट ही हम समर प्रूनिंग कर रहे हैं कि हमें जहाँ हमें लगता है कि हमें समर प्रूनिंग करनी चाहिए। और ये देखिए जो ये स्लीपिंग आइज़ है तो ये बीमे में इनका बीमा बनेगा और सेम ईयर में ही हम फ्रूटिंग बीमा रेडी करते हैं। तो समर प्रूनिंग करने का दो ही कारण है, एक तो सेम ईयर में ही आप फ्रूटिंग बीमा रेडी करते हो और जो इसका जो मेन कारण है वो है सनलाइट, कि आपके हर फ्रूट तक सनलाइट पहुँच सके। तो आप देख सकते हो ये हमारी आ, हर साल ही क्रॉप काफ़ी अच्छी आती है। तो हमारा लगभग सेवन टू एट ईयर से जब से हमने अपनी प्रूनिंग प्रैक्टिस चेंज की हुई है तो तब से हमारा लगभग ऑफ ईयर हुआ ही नहीं है। तो हर साल ही हमारी काफ़ी अच्छी क्रॉप आती है। तो बागवान भाइयों, जो आज का जो मेरा वही जो मेन टॉपिक है वो है कि आजकल हमें किन प्लांट में समर प्रूनिंग करनी चाहिए। तो बागवान भाइयों, आपको यही कोशिश करनी चाहिए कि जो आपके बड़े प्लांट है, जो भी आपके ओल्ड प्लांट है, आपके आठ दस साल से लेकर जितने भी बड़े प्लांट है, तो उनमें आजकल कोशिश कीजिए कि समर प्रूनिंग ना ही करें। तो अगर करनी भी हो तो वो बहुत ही कम कोशिश कीजिए कि दो चार परसेंट ही आप समर प्रूनिंग करें। बाकी जो बड़े प्लांट में जो समर प्रूनिंग करने का जो मेन जो समय है वो है आपका हार्वेस्टिंग से वन मंथ पहले। तो आप लोगों ने, सभी बागवान भाइयों ने एक चीज़ नोटिस की होगी कि लगभग हर हमारा जून जून एंड तक और जुलाई तक सबके ही फ्रूट लगभग एक ही बराबर होते हैं। तो उसके बाद ही आपने देखा होगा कि हमारे ऑर्चर्ड में किसी ऑर्चर्ड में फ्रूट, किसी के फ्रूट छोटा रहता है और किसी के फ्रूट क्वालिटी अच्छी बनती है। उसका जो मेन कारण है वो है आपका प्रूनिंग प्रैक्टिस। अगर आपके हर एक फ्रूट तक धूप पहुँचती है, सनलाइट पहुँचती है, तो उससे आपकी फ्रूट क्वालिटी अच्छी बनती है। तो इसीलिए जो हम समर प्रूनिंग करते हैं तो हमारी समर प्रूनिंग करने का जो आ, आ, जो मैं समय है वो है आपका हार्वेस्टिंग से वन मंथ पहले। क्योंकि हार्वेस्टिंग से वन मंथ पहले तक आपने देखा होगा कि सबके फ्रूट ही एक बराबर होते हैं, उसके बाद ही फ्रूट क्वालिटी हमारी किसी की कम होती है, जिनके प्लांट में अगर प्रॉपर तरीके से फ्रूट तक सनलाइट नहीं पहुँचे तो उनके ऑर्चर्ड में देखोगे कि आप फ्रूट क्वालिटी काफ़ी डाउन होती है। तो बागान भाइयों तो मैं सभी बागान भाइयों से यही कहना चाहता हूँ कि आजकल हम जैसे फ्रूट थिनिंग कर रहे हैं और उसके साथ ही हम समर प्रूनिंग वही कर रहे हैं, जैसे ना के बराबर, कहीं बिल्कुल ये सोचिए दो चार दो चार परसेंट। क्योंकि हमने भी समर प्रूनिंग में जैसे लास्ट ईयर लॉकडाउन लगा था तो उस टाइम हमने, हम फ्री थे तो हमने कुछ एक ऑर्चर्ड में लगभग फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट हमारे दो एक ऑर्चर्ड थे जहाँ हमने forty to fifty percent summer pruning की थी देखने के लिए कि समर प्रूनिंग की हमें कितने अच्छे रिजल्ट मिले। बट वहाँ पे हमने एक चीज़ जब नोटिस की कि हमें उसमें जो हमने मई में ही समर प्रूनिंग की थी तो उसमें हमें काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव चीज़ें देखने को मिली कि जहाँ पे भी हमने समर प्रूनिंग की थी, जहाँ ये सोचिए फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जिन भी ऑर्चर्ड में तो वहाँ देखा हमने कि उन ऑर्चर्ड में हमारी काफ़ी पहली बीमारियाँ आ चुकी थी और जिसके कारण हमें उन ऑर्चर्ड में एक दो स्प्रे एक्स्ट्रा करनी पड़ी। और उसके बाद हमने उन ऑर्चर्ड में ये देखा कि जहाँ पे भी आप हमने समर प्रूनिंग की थी तो मैक्सिमम नाइन्टी परसेंट जहाँ पे भी हमने रिंग कट किया था तो उनमें सब में ही दोबारा ही ग्रोथ हो चुकी थी। तो जो हमारी बिल्कुल पतली, बिल्कुल बारीक ब्रांच थी, उसी में ही हमारे पास बीमा बना हुआ था लगभग पाँच दस परसेंट उसमें। तो आजकल जो समर प्रूनिंग करने का जो आपको आजकल जो समर प्रूनिंग करनी है वो आपको दो से लेकर पाँच साल के प्लांट में ही करनी है। तो आप देख सकते हो जैसे ये हमारे पास लगभग फोर ईयर का प्लांट है तो इसमें हमने क्या किया कि जिस भी ब्रांच में हमें ग्रोथ चाहिए तो हम वहीं पे ही एक से दो बर्ड को रिमूव करते हैं। तो समर प्रूनिंग करने का आजकल बागवान भाइयों जो सही टाइम है वो आपका छोटे प्लांट में, या फिर आपने किसी प्लांट को जैसे लास्ट ईयर टॉप ग्राफ्ट किया हो, एक साल पहले टॉप ग्राफ्ट किया हो, तो उसमें भी आप समर प्रूनिंग कर सकते हो। तो आप अभी देख सकते हो जैसे हमने यहाँ पे इस ब्रांच में अगर हमें ग्रोथ चाहिए, ये हमारा लगभग फोर ईयर का प्लांट है, तो अगर हमें इस ब्रांच में ग्रोथ चाहिए तो हमने यहाँ पे एक से लेकर दो जो हमारे चाहे वाटर शूट हो चाहे बीमा हो, तो उसको रिमूव करना है ताकि हमारी जो मेन ब्रांच है उसमें ग्रोथ अच्छे से हो और उसका जो ये कंपटीटर है जो हमने सर्दियों में काटना है उसको हम अभी रिमूव करेंगे ताकि इसकी ग्रोथ अच्छे से हो। क्योंकि हमें जो छोटे प्लांट है और उसके बाद जो हमारे पास हमने टॉप ग्राफ्ट किया है उसका जो उसमें हमें सबसे पहले ग्रोथ चाहिए होती है ताकि हमारे एक बार प्लांट पूरा अपना जो भी उसकी कैनोपी अच्छे से बने और जो भी उसका दायरा है वो कवर हो जाए, तो उसके बाद हम उसमें फुल क्रॉप ले सकते हैं। तो आप देख सकते हो ये हमने लास्ट ईयर एडम की जो हमारा प्लांट है उसमें एडम का टॉप ग्राफ्ट किया हुआ था। तो आप देख सकते हो इसमें हमने क्या करना है कि सबसे पहले जो इसके पास एक से दो जो भी वाटर शूट है या फिर आपके बर्ड है उसको हम रिमूव करते हैं, ताकि सबसे पहले हमारा जो मेन टारगेट है वो है जख्म को कवर करना, ताकि आपका लगभग हंड्रेड नहीं तो नाइन्टी परसेंट जो भी जख्म है ये रिकवर हो जाए। तो उसके बाद ही हमने इन जो भी हमने टॉप ग्राफ्ट किया है इनमें फ्रूट लेना है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो बागवान भाइयों आप सबको देखनी होगी कि जब भी आप किसी भी प्लांट को टॉप ग्राफ्ट करते हो, जहाँ पे आपको लगता है कि आपका जख्म कवर नहीं हुआ है, तो उस कलम को आप तब तक आपको भगाना है जब तक वो जख्म कवर ना हो। तो यहाँ पे काफ़ी मैंने बागवान भाई देखे कि काफ़ी लोग गलतियाँ करते हैं कि वो फ्रूट जैसे स्पर है चाहे गाला है वो उसमें सेकेंड ईयर ही फ्रूट आता है। तो मैक्सिमम आपने देखा होगा कि लोग फ्रूट लेने की जल्दी करते हैं, जिससे हमारी कुछ टाइम बाद फ्रूट क्वालिटी डाउन हो जाती है, क्योंकि हमने सबसे पहले हमने ज़ख्म नहीं कवर किया होता है अपने जो भी हमारे पास हमने जिस भी प्लांट को टॉप ग्राफ्ट किया है। तो इसलिए बागवान भाई जो भी मेरी प्रैक्टिस है मैं वही शेयर करता हूँ। तो जो चीज़ मुझे समर प्रूनिंग में कुछ एक नेगेटिव चीज़ें लगी तो मैंने आपको वही चीज़ बताई कि हमें समर प्रूनिंग सिर्फ जो हमारे टॉप ग्राफ्ट प्लांट है उसमें करनी चाहिए और उसके बाद जो हमारे पास न्यू प्लांट है। तो आप देख सकते हो कि जैसे यहाँ पे इसमें हमने हमारे लगभग एट्टी परसेंट जख्म कवर हुआ है, बट उसके बाद भी हमने फ्रूट नहीं लिया। हमने हम यही कोशिश कर रहे हैं कि एक बार इसको तब तक भगाना है इस कलम को जब तक कि इसका जख्म पूरा कवर ना हो जाए। तो बागवान भाइयों जो भी मेरी प्रैक्टिस है, चाहे आप, मैं हर बागवान भाई से यही कहना चाहता हूँ कि आप आजकल देखिए, आप गूगल हो, यूट्यूब हो, अच्छे अच्छे प्रोग्रेसिव फार्मर है जिनकी आप वीडियोस देख के काफ़ी चीज़ें सीख सकते हैं। तो आप तब तक वो चीज़ें नहीं सीख सकते जब तक आप अपने ऑर्चर्ड में खुद प्रैक्टिस ना करें। जब जब आप अपने ऑर्चर्ड में प्रैक्टिस करोगे तो तभी आपको पता लगेगा कि उन वो चीज़ें आपके ऑर्चर्ड में उसके क्या बेनिफिट है और क्या उसका प्लस पॉइंट है। तो यही चीज़ें आपको देखनी होगी बागवान भाइयों। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, जो भी मेरी प्रैक्टिस है वही आप लोगों से शेयर करता हूँ।